दोस्तों, STUDY91 के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज आप सभी के समक्ष समीक्षा अधिकारी के अगले लेक्चर को लेकर हाजिर हूं। जी हां दोस्तों, आज हमारा 45वां लेक्चर है। जो बच्चे सिविल एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी ये लेक्चर बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आयोग के प्रश्न पूछने की स्टाइल क्या है वो आपको यहाँ बेहतर ढंग से देखने को मिलेगी। साथ ही साथ दोस्तों, हम प्री और मेंस दोनों के सवालों को हल करते हैं। ये कहने वाली बात नहीं है, प्रतिदिन के क्लास में आप प्री और मेंस दोनों के सवालों को देखते होंगे, इससे आपका कॉन्फिडेंस बढ़ता है। ठीक है कि अभी तो बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो प्री क्वालिफाई नहीं है, लेकिन जब मेंस के सवालों को हल कर लेते हैं तो उनके अंदर एक अलग ही कॉन्फिडेंस आता है। ठीक है, और उससे बड़ी बात है कि एक दिन में 15 सब्जेक्ट पर चर्चा। जी हाँ, ये सबसे बड़ी बात है दोस्तों। और अति संभावित प्रश्न, जिन प्रश्नों के आने की संभावना ज्यादा है। सर कैसे आपने बता दिया कि अति संभावित, अभी आप भी मान जाएंगे, मैं जब सवाल दिखाऊंगा ना तो आप भी मान जाएंगे कि हाँ सर आपके प्रश्न जो हैं वो अति संभावित प्रश्न है। चलिए आगे बढ़ते हैं और पढ़ना आरंभ करते हैं। ध्यान देंगे, STUDY91 के प्लेटफॉर्म से हम लोगों ने टेस्ट सीरीज लॉन्च किया था, एक प्रो नाम का अलग से प्लेटफॉर्म तैयार किया, एप्लीकेशन बनाया STUDY91 प्रो और STUDY91 प्रो की वेबसाइट, ठीक है, जिस पर हम लोगों ने टेस्ट सीरीज लॉन्च किया। ये टेस्ट सीरीज आपके लिए बहुत जरूरी है क्योंकि आप अपनी तैयारी का मूल्यांकन कैसे करेंगे ये बताइए। अगर टेस्ट सीरीज नहीं ज्वाइन करेंगे तो परीक्षा से पहले परीक्षा नहीं दे पाएंगे। आप अपने आप को आजमाने के लिए परीक्षा के दिन का इंतजार कर रहे हैं, उस दिन को मत इंतजार कीजिए। आज ही अपने आप को आजमाइए कि आज ही मेरा पेपर है और आज हमारी पोजीशन क्या है, स्थिति क्या है, ये आज आपको ज्ञात होना चाहिए। ठीक है, इसलिए टेस्ट सीरीज इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा दोस्तों हमारे टीम की तरफ से किताबें तैयार की गई थी, तो ये किताब भी बहुत सारे बच्चों ने परचेज किया। अब तो ये किताब समाप्त हो चुकी है, एक आध कुछ और बची है थोड़ी बहुत, वरना फिर पूरी तरह से स्टॉक समाप्त हो गया है। तो अब अगली बार मैं आपको सेवा दूंगा, ठीक है, आप चेक करते रहिएगा, रहेगा तो मिल जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। जो सवाल है दोस्तों, पहला सवाल ये प्राचीन इतिहास से संबंधित सवाल है और यह सवाल मेंस परीक्षा 2013 में पूछा गया सवाल है। पहला ही सवाल मेंस का आ गया, ठीक है, मैं नहीं सेट करता, एकदम सीक्वेंस इसका बना हुआ, उसी सीक्वेंस में सवाल आता है, आप चाहें तो चेक कर सकते हैं। सवाल है कि हड्डी से निर्मित आभूषण भारत में मध्य पाषाण काल के संदर्भ में प्राप्त हुए हैं। किस का, काल के संदर्भ में? मध्य पाषाण काल के संदर्भ में प्राप्त हुए हैं। ये किस जगह से बिलोंग करते हैं आपको बताना है। हड्डी से निर्मित आभूषण, हड्डी से निर्मित आभूषण लिख रहा दोस्तों, सराय नाहर राय से, महदहा से, लेखैया से या चौपानी मांडो से। ठीक है, आप बताइए दोस्तों कहां से, किस स्थान से हमें हड्डी के बने हुए आभूषण बने हैं। ठीक है, हड्डी के आभूषण, ठीक है, कहां से मिले दोस्तों? तो याद रखिएगा यह मिला है महदहा नामक स्थान से। महदहा कहां पड़ता है दोस्तों? तो महदहा है प्रतापगढ़ में। कहां दोस्तों? प्रतापगढ़ उत्तर प्रदेश में यह महदहा स्थित है। उसी तरह से जो सराय नाहर राय भी कहां स्थित है दोस्तों? यह भी प्रतापगढ़ उत्तर प्रदेश में स्थित है। ठीक है, चलिए यहां देखिए एक सवाल दे रहा है कि पुरुषों के साथ महिलाओं को दफनाने का साक्ष्य। ठीक है, देखिए अभी हमारे यहाँ क्या होता है, किसी की डेथ होती है तो उसकी अकेले की बॉडी दफनाई जाती है, लेकिन यहाँ पर कुछ ऐसे समाधान मिले हैं जहां पुरुषों के साथ महिलाओं को दफनाने का भी साक्ष्य मिला है। और ये कहां से मिला दोस्तों? ये मिला है सराय नाहर राय से। कहां से मिला दोस्तों? सराय नाहर राय जो स्थान है दोस्तों, यहां से क्या मिला है?
याद रखेंगे पुरुषों के साथ महिलाओं को दफनाने का साक्ष्य। करा सराय नहर राय, महदहा, दमदमा, ये ऐसे स्थान हैं जो इस तरह के लिए दोस्तों यहाँ पर कई सारे साक्ष्य मिले, खास करके सवा धान के ही साक्ष्य ज्यादातर मिले हैं। और ये तीनों के तीनों स्थान कहाँ पर है दोस्तों? याद रखिएगा प्रतापगढ़ में, ठीक है। और प्रतापगढ़ कहाँ है दोस्तों? प्रतापगढ़ आपके उत्तर प्रदेश में है। लिख रहा मानव समाधान के प्रमाण मिले, इसके अलावा इन स्थानों को छोड़ दिया जाए तो इसके अलावा मानव समाधान के प्रमाण कहाँ से मिले दोस्तों? याद रखिएगा एक स्थान है लेखैया। क्या दोस्तों? लेखैया, ठीक है, लेखैया एक स्थान है, यहां से प्रमाण मिला है। और लेखैया कहां पड़ता है दोस्तों? यह भी आपके उत्तर प्रदेश में स्थित है। लेकिन अब सवाल यह आ जाता है कि सर उत्तर प्रदेश में लेखैया कहां स्थित है? तो लेखैया उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर जिले में स्थित है। कहां स्थित है दोस्तों? मिर्जापुर जिले में स्थित है लेखैया, वहां से भी समाधान मिला है। चोपानी मांडो दोस्तों याद रखेगा प्रयागराज इलाहाबाद में स्थित है, प्रयागराज इलाहाबाद में स्थित है। बोलन घाटी का नाम आप सभी ने सुना होगा, बोलन नदी घाटी, ठीक है, या बेलन नदी घाटी, ठीक है, यहां से दोस्तों मिला है, यह भी आपके उत्तर प्रदेश में स्थित है चोपानी मांडो, ठीक है, इसको याद रखेगा और इसको भी याद रखेगा। एक सवाल, अच्छा एक चीज और, यहां जो समाधान मिला लेखैया से, यहां सत्रह कंकाल के समाधान मिले, ठीक है, सत्रह कंकाल मिला दोस्तों यहां से, यह भी याद रखेगा। एक सवाल और आता है दोस्तों, जम्मू कश्मीर के बुर्ज होम के बारे में पूछता है। क्या पूछता है दोस्तों? जम्मू कश्मीर में एक स्थान है बुर्ज होम, ठीक है, बुर्ज होम। इस बुर्ज होम से याद रखेगा मानव के साथ, मानव के साथ कुत्तों को दफनाए जाने का साक्ष्य मिला है। मानव के साथ साथ कुत्ते कुत्ते दफनाए जाने, दफनाए जाने का साक्ष्य, जाने का साक्ष्य कहां से मिला दोस्तों? ये मिला बुर्ज होम से। और बुर्ज होम कहां दोस्तों? ये जम्मू कश्मीर में स्थित है। तो ये ऐसे सवाल भी आपके परीक्षा में पूछे जाते हैं, तो पहले से आप अलर्ट रहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल मिडावल हिस्ट्री का सवाल है, मध्यकालीन भारत के इतिहास का सवाल है। और संयोग देखिए यह सवाल भी मेंस परीक्षा 2013 से पूछा गया। लिख रहा औरंगजेब की मृत्यु के समय मराठा नेतृत्व जो है वो किसके हाथों में था, ठीक है। जब औरंगजेब की मृत्यु हुई उस समय दोस्तों, और औरंगजेब की मृत्यु कब हुई थी दोस्तों, तो याद रखिएगा 1707 ईस्वी में। कब हुई थी दोस्तों? 1707 ईस्वी में औरंगजेब की मृत्यु हुई थी। इसकी मृत्यु के बाद इसका जो पुत्र था, ठीक है, इसका जो पुत्र था, कई सारे पुत्र थे, जिसमें मुअज्जम दोस्तों बादशाह बनता है। मुअज्जम जो होता है, यही मुअज्जम याद रखेंगे किस नाम से, याद रखेंगे बहादुर शाह प्रथम के नाम से गद्दी पर बैठता है। किस नाम से दोस्तों? बहादुर शाह, शाह प्रथम के नाम से गद्दी पर बैठता है, ये आप याद रखेंगे, ठीक है। और बारह सौ, सत्रह सौ सात ईस्वी से लेकर के सत्रह सौ बारह ईस्वी तक दोस्तों इसका कार्यकाल रहा है, याद रखेंगे बहादुर शाह प्रथम, ठीक है। तो इसको भी याद रखेगा। बहादुर शाह प्रथम को क्या कहा जाता था? इसे शाहे बेखबर कहा जाता था। क्या कहा जाता था? शाहे बेखबर के नाम से जाना जाता है। पूछता है परीक्षा में कि किस बादशाह को शाहे बेखबर कहा जाता है, तो ये औरंगजेब का ही पुत्र था। औरंगजेब के कई सारे पुत्र थे, जिसमें औरंगजेब में मुअज्जम और आजम की बात आती है, ठीक है, तो मुअज्जम गद्दी पर बैठा था, ठीक है। अच्छा, फिलहाल यहाँ पूछ रहा दोस्तों कि मृत्यु के समय मराठाओं का नेतृत्व किसके हाथों में था, तो याद रखेगा मराठाओं के नेतृत्व जो है दोस्तों ये ताराबाई के हाथ में था, ठीक है, ताराबाई। अच्छा, एक चीज याद रखेंगे, जो शिवाजी थे ना, शिवाजी की शिवा शिवाजी का जब काल समाप्त होता है तो उसके बाद दोस्तों ये दो भागों में बढ़ जाते हैं। तो एक तरफ दोस्तों राजा राम राजा राम जी हैं, राजा राम की पत्नी ही दोस्तों कौन है, याद रखेंगे ताराबाई है। कौन है? राजा राम की पत्नी ताराबाई हैं। और ताराबाई अपने अल्पवयस्क पुत्र शिवाजी द्वितीय को शिवाजी द्वितीय को क्या कर देती हैं, जो है यहाँ इस गद्दी पर बिठा देती हैं, ठीक है। तो इसको भी याद रखिएगा। यहाँ लिख रहा है कि औरंगजेब के समय हुए जाट विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था, ठीक है। औरंगजेब के टाइम में एक जाट विद्रोह हुआ था, ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, पूछा जाता परीक्षा में। तो याद रखिएगा ये जो राजा राम है दोस्तों, राजा राम और गोकुला, राजा राम और गोकुला नाम के व्यक्ति थे दोस्तों। ये दो लोगों ने मिलकर क्या किया था दोस्तों, जाट विद्रोह का नेतृत्व किया था औरंगजेब के टाइम में। लिख रहा शिवाजी के माता का नाम क्या था दोस्तों, तो शिवाजी के माता का नाम था दोस्तों जीजाबाई। क्या नाम था दोस्तों? जीजाबाई। खास करके परीक्षा में दोस्तों जो सवाल पूछा जाता है वो गुरु का नाम पूछा जाता है। तो शिवाजी के गुरु का नाम था क्या दोस्तों? कोंडदेव। क्या था दोस्तों? कोड़देव, ठीक है, कोड़देव या कोणदेव दादा थे इनके दोस्तों, याद रखेंगे दादा थे, तो इनको गुरु माना जाता है, ठीक है। और इनके दो गुरु ऐसे ही माने जाते हैं, लेकिन मुख्य रूप से यही है। शिवाजी के उत्तराधिकारी दोस्तों कौन थे? तो उत्तराधिकारी की बात करेंगे तो एक तरफ तो राजा राम थे, दूसरे तरफ दोस्तों संभाजी थे। कौन थे दोस्तों? संभाजी। तो उत्तराधिकारी के रूप में आप याद रखते हैं संभाजी थे, याद रखिएगा, ठीक है। उत्तराधिकारी कौन थे? संभाजी। लिख रहा ताराबाई ने अपने अल्पवयस्क पुत्र शिवाजी द्वितीय को छत्रपति कब घोषित किया? तो जब इनके पति की मृत्यु हो गई तो उसके बाद 1710 ईस्वी में दोस्तों इनको छत्रपति घोषित किया गया था। ये तथ्य भी आप याद रखेंगे, ठीक है। ऐसे ही सवाल हैं, तो ये सवाल इस बार आयोग ने आपसे पूछा, अगली बार हो सकता है कि आयोग कुछ इस तरह का पैटर्न आपसे पूछ दे, या ऐसा ऐसे में आप उत्तर आपसे जानना चाहे कि क्या जवाब होगा। तो इसी तरह से दोस्तों हमें पढ़ना है, आपको समझ में आ रहा है ना, ठीक है। इस तरह से जब डिटेल में आप चीजों को पढ़ेंगे ना, तब समझिए कि आपकी तैयारी बेहतर हो रही है। अगला सवाल आज क्या बात है, लगता है मेंस के ही सवाल आए पड़े हैं, ठीक है। मॉडर्न हिस्ट्री से देखिए जो सवाल है संयोग है, ठीक है, मेंस का सवाल है, लेकिन निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए तथा उन्हें काल क्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए। दांडी यात्रा दे दिया, पूना समझौता दे दिया, सांप्रदायिक घोषणा दे दिया और गांधी इरविन समझौता दे दिया। तो आइए पहले इधर हम लोग डेट सेट कर लेते हैं। अभी पिछली क्लास में दोस्तों हम लोगों ने पढ़ा था कि जो दांडी मार्च स्टार्ट हुआ था ये 12 मार्च 1930 को शुरू हुआ था और यहां से चल के कहां तक चला था दोस्तों, 6 अप्रैल 1930 तक चला था, ठीक है। तो ये घटना दोस्तों इस पूरी घटना में सबसे पहले आएगी दांडी मार्च या दांडी यात्रा, ठीक है। कुल 78 अनुयायियों को लेकर के, 78 अनुयायी को लेकर के महात्मा गांधी जी महात्मा गांधी जी दोस्तों नमक कानून तोड़ने के लिए पहुंचे थे, ठीक है। यह यात्रा कहां से कहां तक हुआ था? याद रखिएगा साबरमती से, साबरमती से कहां तक दोस्तों? दांडी तक यात्रा चली थी, ये आप याद रखेंगे। अच्छा, दूसरे नंबर पे दोस्तों याद रखेगा गांधी इरविन समझौता। गांधी इरविन समझौता की तिथि क्या दोस्तों? तो बड़ी अच्छी तिथि है, मिलती जुलती, यहाँ छह, छह, बारह मार्च लिखे थे ना, यहाँ छह मार्च याद रखेगा, लेकिन तीस के बजाय अब उन्नीस सौ इकतीस में आ जाएगा। उन्नीस सौ इकतीस वही साल है दोस्तों जिस साल क्या हुआ था दोस्तों, आ, क्या हुआ था यहाँ पर द्वितीय, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन हुआ था, द्वितीय, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन हुआ था, गोलमेज सम्मेलन हुआ था। इसी गोलमेज सम्मेलन में दोस्तों महात्मा गांधी जी हिस्सा लिए थे, ठीक है। गांधी जी, गांधी जी ने हिस्सा लिया। एकमात्र गोलमेज सम्मेलन जिसमें महात्मा गांधी जी ने हिस्सा लिया वो था द्वितीय गोलमेज सम्मेलन। और उसे उस, वहां से लौटने के बाद गांधी जी ने कहा कि मैंने अपने देश पर बट्टा नहीं लगने दिया। Hello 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 hello, आवाज देखिए, आवाज आ भी रही थी कि नहीं आ रही थी, थोड़ा सा माइक में प्रॉब्लम आ गया है, टूट चुका है ऊपर से, ठीक है। तो चलिए अभी क्लियर आ रहा होगा आवाज आपको, कोई दिक्कत नहीं है ना। तो याद रखेंगे दोस्तों, ये मैं जो बता रहा था ये चीजें याद रखेंगे। अगला सवाल है दोस्तों सांप्रदायिक घोषणा, जिसे हम किस नाम से जानते हैं? परीक्षा में आपके एक शब्द और देता है कम्युनल अवार्ड। क्या देता है दोस्तों? सांप्रदायिक घोषणा, कम्युनल अवार्ड या सांप्रदायिक पंचाट भी इसे कहा जाता है, ठीक है। और ये घटना कब से संबंधित है दोस्तों? तो ये घटना हुआ था 16 अगस्त 1932 को। एकदम डे वाइज भी याद रखेगा क्योंकि यहाँ पे बहुत कंफ्यूजन करता है, ठीक है। तो ये हुआ था दोस्तों 16 अगस्त 1932 को। और पूना समझौता, जिसे हम पूना पैक्ट के नाम से भी जानते हैं, पूना पैक्ट के नाम से जानते हैं, यह समझौता महात्मा गांधी और अंबेडकर जी के बीच में हुआ था, ठीक है। अंबेडकर जी के बीच में हुआ था। क्यों हुआ था? क्योंकि जब अंग्रेजों की तरफ से सांप्रदायिक पंचायत की घोषणा की गई तो उसमें जो अल्पसंख्यक लोग थे या फिर अल्पसंख्यक मत के जो दलित समुदाय के लोग थे उनके लिए पृथक निर्वाचन मंडल की व्यवस्था की बात की गई, ठीक है। यानी फिर से एक बार देश को तोड़ने का काम किया गया। इसलिए महात्मा गांधी जी ने अंबेडकर के साथ इस चीज को रद्द करने के लिए पूना समझौता किया, जो कि हुआ था 1932 में, लेकिन अगस्त के बाद। याद रखेगा 24 सितंबर 1932 को यह पूना पैक्ट हुआ है, याद रखेंगे। अब एकदम डेट टू डेट अगर आपको चीजें नहीं याद है तो आप कभी सही से सेट नहीं कर पाएंगे। तो मोटी मोटा आपको उत्तर मिल गया ना। तो दांडी यात्रा के लिए आप 1930 याद रखेगा, गांधी इरविन समझौता के लिए 1931 याद रखेगा। उसके बाद पहले हुआ है क्या, 1932 में सांप्रदायिक घोषणा हुआ, फिर 32 में ही आपका पूना पैक्ट हुआ। तो जो उत्तर बनेगा बनेगा एक, एक के बाद चार, चार के बाद तीन, तीन के बाद दो, ठीक है। तो एक चार तीन दो, यानी आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर डी जो है ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। कोई दिक्कत नहीं ना, बढ़िया से आ गया समझ में। यह हमारा मॉडर्न हिस्ट्री से सवाल था। अगला सवाल दोस्तों इंडियन ज्योग्राफी का सवाल है, तो चलिए देखते हैं क्या कहता है। पुनः मेंस का सवाल आपके सामने है। मेंस 2016 में परीक्षा में सवाल पूछा गया भारत के भूगोल से, ठीक है। सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है।
और क्या दोस्तों, ये सभी कोयला क्षेत्र है। क्या दोस्तों, ये सभी कोयला उत्पादन वाले क्षेत्र हैं, ठीक है। अभी आ, कल के डेट में दोस्तों हमें ललमटिया मिला था, अगर आपको याद हो, ठीक है। ये जो रणजीत घाटी लिख रहा दोस्तों, एक्चुअली में इसका नाम है रंगीत घाटी। क्या नाम दोस्तों, इसे रणजीत नहीं रंगीत घाटी भी कहते हैं, ठीक है, रंगीत घाटी कहते हैं। खैर देखिए, तंदूर नामक कोयला क्षेत्र वरोरा, बच्चे सोचेंगे कि वडोदरा तो नहीं लिखा, नहीं वडोदरा नहीं है, वरोरा बिल्कुल सही और ललमटिया सही है, ठीक है। तो आइए हम यहाँ बात कर लेते हैं। देखिए तंदूर आपने न सुना हो अलग बात है, लेकिन आपने सिंगरेनी कोयला क्षेत्र सुना होगा, और सिंगरेनी कोयला क्षेत्र कहाँ है दोस्तों, यह आपके तेलंगाना में स्थित है। तो इस प्रकार यहाँ जो आपका तंदूर वाला क्षेत्र हो गया, कहां पर आ जाएगा दोस्तों, त से तंदूर, त से तेलंगाना। तेलंगाना की स्थापना कब हुआ था दोस्तों, तो आपको याद होगा 2 जून 2014 को, 2 जून 2014 को तेलंगाना की स्थापना हुआ है, ये भी आप याद रखेंगे, ठीक है। आगे लिख रहा है वरोरा, घुघुस, वर, वलारपुर, वर्धा, आपको याद होगा दोस्तों, वर्धा, वर्धा कहाँ दोस्तों, ये आपके महाराष्ट्र में स्थित है, ठीक है। तो वडोदरा मत याद रखेगा, वरोरा जो है दोस्तों ये आपके महाराष्ट्र में स्थित है। बाकी झरिया, धनबाद, बोकारो, ललमटिया ये हम लोग कल भी पढ़े थे दोस्तों, ये आपके झारखंड में स्थित है। ललमटिया कहाँ हो जाएगा दोस्तों, आपके झारखंड में हो जाएगा। और माकुम, माकुम दोस्तों तेल का कुआं भी है, नजीरा, लेडो, प्लस दोस्तों यहां पर क्या याद रखेंगे, अच्छा ये माकुम दोस्तों, माकुम वाला तो असम में है, ठीक है। माकुम कोयला क्षेत्र कहाँ है, असम में है। और जो रंगीत घाटी लिखा है दोस्तों, रंगीत घाटी कोयला क्षेत्र, रंगीत घाटी कोयला क्षेत्र, ये कहां पर दोस्तों, रंगीत घाटी कोयला क्षेत्र ये आपके सिक्किम में स्थित है। कहां पर स्थित है दोस्तों, सिक्किम। सिक्किम की राजधानी गंगटोक है, ठीक है, इसको याद रखेंगे, बड़ा बढ़िया सवाल है। ये सिंगरेनी दोस्तों पूछता है किस नदी के किनारे है, तो सिंगरेनी दोस्तों गोदावरी नदी की घाटी में स्थित है, ठीक है, गोदावरी नदी घाटी में स्थित यह कोयला क्षेत्र है, ये आप याद रखेंगे, ठीक है। तो यहाँ रंगीत घाटी का क्या हो जाएगा दोस्तों, सिक्किम हो जाएगा। तो पहले का उत्तर हो गया दो, दूसरे का तीन, तीसरे का चार, चौथे का एक, तो दो तीन चार एक ये आपका सही जवाब हो जाएगा, दो तीन चार और एक, ठीक है। यानी ऑप्शन नंबर सी इस सवाल का सही जवाब है। अगर आपने इतना अच्छे से पढ़ा है तब मान के चलो कि हम समीक्षा अधिकारी के लिए तैयार हैं। देखो सोच लेने से कोई अधिकारी नहीं बन जाता, मेहनत करना पड़ता है, ठीक है। और सिविल एग्जाम के लिए मुझे लगता है इससे बेहतर क्लास आपको कहीं नहीं मिलेगा। जितना गंभीर होकर पढ़ोगे, सबसे ज्यादा कंटेंट और सबसे ज्यादा बढ़िया बातें जो आपके परीक्षा में पूछा जा सकता है वो सब चीजें यहीं मिलने वाली है, ठीक है। जब मैं कोई वीडियो बनाता हूं ना, उस पर वाचिंग नहीं आती, लेकिन बाद में ये वीडियो दोस्तों मिलियंस में जाते हैं, ठीक है, कई मिलियन चलेगा मुझे पता है। आज की डेट का आप मत देखें, ठीक है, तो बड़ी बुरी स्थिति चल रही है वाचिंग को लेकर के, लेकिन शुरुआत से जब से मैंने पढ़ाना शुरू किया ना तब से मेरे साथ ऐसा ही होता है। जब मैं कोई वीडियो बनाता हूं उस समय वाचिंग नहीं आती है। लोगों के साथ ऐसा होता है कि डे वन डे टू पे वीडियो की वाचिंग बहुत ज्यादा आती है, हमारे साथ उल्टा है, हमारी वाचिंग ना बहुत कम रहती है। कभी-कभी तो मुझे मतलब बोलने में भी शर्म आता, सौ से नीचे रहती है, सौ से नीचे व्यूज रहते हैं। सौ माने क्या है, कुछ नहीं, ठीक है, लेकिन ये सौ कब सौ हजार हो जाएंगे, कब सौ लाख हो जाएंगे नहीं पता है, ठीक है, खैर आपके पसंद के ऊपर है। अगला सवाल देखिए, ये वर्ल्ड ज्योग्राफी का सवाल और प्री परीक्षा 2016 में क्या सर आप आज तो आपने जम के कूट डाल दिया। मैं कूट जम के नहीं डाला हूं दोस्तों, ये प्रश्न की श्रृंखला में उठानी है, उठाते जा रहे एक सवाल और जो जहां आ जा रहा है कूट वो मिलता जा रहा है। हमारा कोई टारगेट थोड़ा कि मैं आपको कूट के सवाल ही दूंगा। तो सूची एक को सूची दो से सुमिलित करना है। लीना, आमूर, टिगरी से है क्या? ये दोस्तों नदियों के नाम है। क्या दोस्तों? ये नदियां हैं, ये नदियां हैं, ठीक है, और ये नदियां जाकर कहां मिलती हैं वो आपको बताना है, ठीक है। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों, जो लीना नदी है ये पूर्वी साइबेरिया में बहती है। कहां बहती है? लीना नदी पूर्वी साइबेरिया में बहती है। और जब पूर्वी साइबेरिया की बात आ गया तो साइबेरिया के पास कौन सा सागर है दोस्तों? तो आर्कटिक महासागर है। क्या दोस्तों? आर्कटिक महासागर है, यहीं पे जाकर ये लीना नदी मिलती है, ठीक है। इसी तरह से जो आमूर है दोस्तों, ये रूस और चीन की सीमा पर बहने वाली नदी है, ठीक है, आमूर नदी नाम है। और ये जाके कहां मिलती है दोस्तों? तो जब चीन की बात आ गया तो दोस्तों चीन के बगल में प्रशांत महासागर आपको मिल जाएगा। प्रशांत महासागर, ये प्रशांत महासागर में जाके गिरती है। टिगरिस जो नदी दोस्तों ये तुर्की में बहने वाली नदी है, और टिगरिस कहां जाके गिरती है? तो तुर्की के बगल में ही दोस्तों फारस की खाड़ी है, फारस की खाड़ी है, ठीक है। इसी तरह से माही नदी जो भारत के राजस्थान में बहती है, याद रखेंगे ये रेगिस्तान से बहने वाली नदी, ठीक है, रेगिस्तान से होकर बहने वाली नदी है। और ये कहां जाके मिलती है दोस्तों? ये जाके मिलती है अरब सागर में। कहां मिलती है? अरब सागर में मिलती है। तो यहां से आप मिला सकते हैं लीना जो कि आपके साइबेरिया से संबंधित थी, साइबेरिया, साइबेरिया से संबंधित थी, ये जाके मिलती है आर्कटिक महासागर में। आमूर जो कि रूस चीन की सीमा से संबंधित नदी है, ठीक है, ये जाके मिलेगा प्रशांत महासागर में। टिगरिस जो कि तुर्की से संबंधित है, तुर्की से, ठीक है, ये जाके मिलेगा फारस की खाड़ी में। और आ, मा, माही जो कि भारत से संबंधित है, ये कहाँ जाके मिलेगा दोस्तों? अरब सागर में। एक चीज और बताना चाहूंगा, जो तुर्की देश था ना, उसका नाम चेंज हो गया, नाम चेंज हो गया, और नया नाम तुर्की का क्या है दोस्तों? तो अब तुर्की को किस नाम से बुलाया जाएगा? तुर्कीये के नाम से बुलाया जाएगा। किस नाम से? तुर्की का नया नाम है तुर्कीये, इसको भी याद रखेगा। तो यहाँ पे जो आपका उत्तर बना क्या बना? पहले का दो हो जाएगा, दूसरे का चार हो जाएगा, तीसरे का एक हो जाएगा और चौथे का तीन हो जाएगा। तो दो चार एक और तीन ये सही जवाब हो जाएगा। दो चार एक तीन मतलब ऑप्शन नंबर ए जो है दोस्तों ये आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो नदियां, ये नदियां जाके जैसे भी पूछ देना गोदावरी नदी, तो गोदावरी नदी तो दोस्तों बंगाल की खाड़ी में जाके मिल जाती है, गंगा नदी भी, भी मिलती है, लेकिन नर्मदा ताप्ती अरब सागर में मिलती है। इसी तरह से दोस्तों आपको याद रखना है, ठीक है। याद रखेंगे एक नदी भारत में ऐसी है जो अपना जल कहीं नहीं गिराती है, वो है दोस्तों लूनी नदी। कौन सी है दोस्तों? लूनी नदी, ठीक है। लूनी नदी रेगिस्तान में समा जाती है, ठीक है, रेगिस्तान, रेगिस्तान में, में समा जाती है, ठीक है। इसका जल कहीं नहीं गिरता है दोस्तों, ये रेगिस्तान में जाके समाप्त हो जाती है, इसका नाम है लूनी नदी। ये माही नदी याद रखेगा दोस्तों, ये जो माही नदी था इसके बारे में एक अच्छा तथ्य याद रखेगा, ये कर्क रेखा को दो बार काटती है, कर्क रेखा को, कर्क रेखा को दो बार दो बार काटने वाली नदी, ठीक है, काटने वाली नदी कौन सी है? तो भारत में माही नदी है जो कर्क रेखा को दो बार काटती है। ये सवाल भी बार बार पूछा जाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला सवाल करते हैं। अगला सवाल जो दे रहा दोस्तों, ये आपके जनसंख्या नगरीकरण का सवाल है और मेंस परीक्षा 2014 में पूछा गया सवाल है, ठीक है। एक्चुअली जनसंख्या नगरीकरण वह विषय है जो हम जल्दी पढ़ना नहीं चाहते, हमेशा दिमाग में होता है कि लास्ट टाइम पढ़ेंगे और लास्ट टाइम कुछ ना कुछ गलतियां हो ही जाती हैं, ठीक है। लिख रहा वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार भारत के निम्नलिखित राज्यों में किसमें जनसंख्या घनत्व उच्चतम है, सबसे ज्यादा जनसंख्या घनत्व। तो दोस्तों अगर हम अगर हम आंकड़ा 2001 की देखें तो 2001 में सर्वाधिक जो जनसंख्या घनत्व था, सर्वाधिक जो जनसंख्या घनत्व था वो पश्चिम बंगाल में था। लेकिन यही 2011 आते आते सर्वाधिक जो जनसंख्या घनत्व है वो बिहार में ज्यादा हो गया। तो अगर किसी बच्चे को गलती से पश्चिम बंगाल याद आ रहा है तो जरा ध्यान देगा कि 2001 की वो बात थी, यहां आंकड़ा 2011 का बताना है। तो 2011 में सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व कहां का है दोस्तों? बिहार का। जनसंख्या घनत्व कहते किसे हैं? तो एक वर्ग किलोमीटर में बसने वाले, ठीक है, एक वर्ग एक वर्ग एक वर्ग किलोमीटर, एक वर्ग किलोमीटर में रहने वाले कुल व्यक्तियों की संख्या को क्या कहा जाता है? जनसंख्या घनत्व कहा जाता है, ठीक है। अच्छा, बिहार का जो सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व पूछ दे कि कितना है आंकड़े में, तो क्या बताएंगे दोस्तों? सबसे ज्यादा जो जनसंख्या घनत्व आप पढ़ रहे हैं दोस्तों कि बिहार का है, अगर पूछ देगा तो आप क्या बताएंगे? तो याद रखिएगा 1106, कितना दोस्तों? 1106 आंकड़ा दोस्तों जो बिहार का। पश्चिम बंगाल का जो आंकड़ा दोस्तों वो मात्र 1028 है, ठीक है। तो अभी भी देखेंगे तो बिहार जो है दोस्तों फर्स्ट नंबर पे है और पश्चिम बंगाल जो दोस्तों सेकंड नंबर पे। केरल भी दोस्तों कुछ कम नहीं, केरल की जनसंख्या कितनी दोस्तों? दो आठ सौ साठ है, हालांकि इसके अलावा बहुत सारे हैं तो ऑप्शन के हिसाब से दे दिया गया। और उत्तर प्रदेश दोस्तों इसमें है 829, उत्तर प्रदेश वाला स्पेशली आप याद रखेंगे 829। और जो भारत उसका जनसंख्या घनत्व कितना दोस्तों? तो 382 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, ठीक है, प्रति वर्ग किलोमीटर, ठीक है, प्रति वर्ग किलोमीटर ये दोस्तों भारत का है। अच्छा मान लीजिए सवाल यही पूछ दे न्यूनतम जनसंख्या घनत्व तब, ठीक है, न्यूनतम न्यूनतम जनसंख्या जनसंख्या घनत्व की सबसे कम जनसंख्या घनत्व कहाँ का है, तब आप क्या बताएंगे? तो याद रखें दोस्तों सबसे कम जनसंख्या घनत्व कहाँ का है? अरुणाचल प्रदेश का है। कहाँ का दोस्तों? अरुणाचल प्रदेश का जनसंख्या घनत्व क्या है? सबसे कम है, शायद 17 है, ठीक है, आंकड़ा बहुत कम है, ठीक है, तो इसको भी याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल दोस्तों मेंस परीक्षा 2014 में पूछा गया और यह सवाल भारतीय राज्य व्यवस्था से संबंधित सवाल है। लिख रहा है लोक लेखा समिति में निम्नलिखित सदस्य होते हैं। आपने लोक लेखा समिति का नाम सुना होगा, ठीक है, लोक लेखा समिति करा, लोक लेखा समिति में कितने सदस्य होते हैं? क्या 11 5 मिला के कुल 16 सदस्य होते हैं? तो गलत जवाब है। 22 सदस्य होते हैं, बिल्कुल सही जवाब है।
पंद्रह नहीं होते हैं, सत्ताईस नहीं होते। कितने होते हैं दोस्तों? तो लोकसभा के पंद्रह मेंबर, राज्यसभा के सात मेंबर, कुल मिला के बाईस मेंबर होते हैं किसमें? लोक लेखा समिति में, अगर आपको याद हो तो। आइए कुछ अच्छे सवाल देखते हैं। करा लोक लेखा समिति का जो अध्यक्ष होता है उसे कौन नियुक्त करता है? तो लोक लेखा समिति के अध्यक्ष को लोकसभा अध्यक्ष के द्वारा नियुक्त किया जाता है। लोकसभा लोकसभा अध्यक्ष द्वारा दोस्तों किसकी नियुक्ति होती है? लोक लेखा समिति के अध्यक्ष की नियुक्ति की जाती है, ठीक है। वैसे जनरली ज्यादातर लोगों को नियुक्त करने का काम राष्ट्रपति करता है, लेकिन यहां पर देखिए लोकसभा अध्यक्ष के पास ही पावर है, इसलिए अलग हो जाता है। प्राक्कलन समिति का नाम सुना होगा दोस्तों। प्राक्कलन समिति की जुड़वा बहन किसे कहा जाता है? तो इसी लोकलेखा समिति को, लोकलेखा लोकलेखा समिति को प्राक्कलन समिति का जुड़वा बहन कहा जाता है, जिसमें 15 प्लस सात is equal to कुल 22 मेंबर होते हैं, ठीक है। अच्छा, मान लीजिए आपसे पूछ दे कल को सवाल कि प्राक्कलन समिति में कितने मेंबर होते हैं, तो प्राक्कलन समिति के जो मेंबर होते हैं दोस्तों वो केवल और केवल लोकसभा से होते हैं, ठीक है, लोकसभा के होते हैं, इसमें राज्यसभा का कोई मेंबर नहीं होता। और सबसे बड़ी समिति भी दोस्तों प्राक्कलन समिति होती है। और कितने मेंबर हो जाते हैं दोस्तों यहाँ? कुल 30 मेंबर होते हैं। सवाल दे रहा है संसदीय समितियों में भारत की सबसे बड़ी समिति कौन सी है दोस्तों? तो याद रखेगा प्राक्कलन समिति ही है, ठीक है। प्राक्कलन समिति भारत की सबसे बड़ी समिति है। क्यों सबसे बड़ी है दोस्तों? क्योंकि इसमें 30 सदस्य होते हैं और समस्त कहाँ के होते हैं दोस्तों? समस्त लोकसभा से, ठीक है, समस्त लोकसभा से होते हैं, कोई भी राज्यसभा का सदस्य इसमें नहीं होता है, ठीक है। ये तथ्य आप याद रखेंगे, बढ़िया सवाल है और परीक्षा में बेशक पूछा जा सकता है। आगे बढ़िए, अगला सवाल भौतिक रसायन विज्ञान से संबंधित सवाल है और मेंस परीक्षा 2014, बाप रे बाप, आज तो मेंस का एकदम झड़ी ही लग गया ना, मजा आ रहा है। कोई बात सर मेंस में इतने आसान सवाल आते हैं? हाँ आते भाई, अब मैं अपनी तरफ से थोड़े बना के दे रहा हूं, जो आपसे आयोग ने पूछा हम तो उन्हीं सवालों पर डिस्कस कर रहे हैं। अगर हमने कुछ अपने मन से दिया है तो ये हमने नए सवाल बनाए, ठीक है। इधर साइड दोस्तों हमने अपने मन से दिया है और ये वाले जो सवाल हैं आयोग ने आपसे पूछे। अगला सवाल दे रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है। जो सुमेलित नहीं है दोस्तों उसके बारे में बताना है। लिख रहा है क्लोरोफिन, फिन नहीं दोस्तों, क्लोरफिन नहीं होता है, क्या होता है दोस्तों? पहले इसको सही कर लीजिएगा, क्लोरोफिल लिखना चाहिए। क्या लिखना चाहिए? क्लोरोफिल। तो कह रहा है क्लोरोफिल में किसकी अवस्थिति होती है? मैग्नीशियम की, ये तो सही है, आपसे गलत पूछा भैया। दूसरा लिख रहा है हीमोग्लोबिन, शरीर में जो खून होता है, खून में ब्लड में क्या होता है? हीमोग्लोबिन होता है, उसी कारण तो ब्लड का रंग जो है लाल रंग का होता है, उसमें आयरन भी पाया जाता है, ये भी सही है। खाने के नमक को दोस्तों सोडियम क्लोराइड कहते हैं, टाइपिंग एरर मुझे लग रहा है, सोडियम क्लोराइड कहते हैं, ये भी सही हो जाएगा। लेकिन कपड़े धोने का जो सोडा है दोस्तों उसके लिए उसमें पोटेशियम नहीं होता, ये पोटेशियम दोस्तों एक गलत दे दिया, ठीक है। तो बाकी सभी जो दिया है मोस्टली सही है, कुछ जगह टाइपिंग एरर है, ठीक है, उसके हिसाब से आप चाहेंगे तो भाई बहुत सारे ऑप्शन गलत हो जाएंगे, ठीक है। लेकिन फिलहाल यहाँ पर डी आप सही कर लीजिए। अच्छा, कपड़े धोने का जो सोडा होता है ना, एक तो खाने वाला सोडा होता है, कपड़े धोने का सोडा होता है। जो कपड़े धोने का सोडा होता है उसे सोडियम कार्बोनेट कहते हैं। क्या कहते हैं उसे? उसे सोडियम कार्बोनेट कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? सोडियम कार्बोनेट कहते हैं, ठीक है। उसी तरह से सवाल देता है खाने वाला सोडा, खाने वाला, खाने वाला सोडा, खाने वाले सोडे को क्या कहा जाता है दोस्तों? तो बस एक शब्द इसमें लगा दिया क्योंकि खाना है तो आपको बाई करना पड़ेगा, ठीक है, बाई करना पड़ेगा तो बाई कार्बोनेट बोलते हैं, सोडियम बाई कार्बोनेट। सोडियम कार्बोनेट और सोडियम बाई कार्बोनेट में यही अंतर होता है, बस एक अक्षर का अंतर है। आप इसको जोड़, शब्द का आप इसे जोड़ लीजिए, याद आ जाएगा। सोडियम क्लोराइड जिसे हम क्या कहते हैं, एन ए सी एल कहते हैं, इसका अन्य नाम, इसी को क्या कहते हैं दोस्तों, इसी को नमक का नाम दिया जाता है। जो हम लोग खाने में नमक यूज करते हैं यही क्या है, सोडियम क्लोराइड है, जो साधारण नमक है। अच्छा, ये जो सोडियम कार्बोनेट था, कभी कभी इसका भी फार्मूला पूछ देता है, तो बताएगा N A two C O three, ये इसका दोस्तों रासायनिक सूत्र है, याद रखेंगे। शरीर में ब्लड प्रेशर को सामान्य रखने में दोस्तों कौन मदद करता है, तो ये जो पोटेशियम आपने हटाया है ना, यही मदद करता है, ठीक है, ये मदद करता है, ठीक है। तो ये बड़ा अच्छा सवाल है। बाकी जो क्लोरोफिल होता है उसमें मैग्नीशियम होता है। क्लोरोफिल कहाँ पाया जाता है दोस्तों? तो क्लोरोफिल के कारण ही पत्तियां क्या होती है दोस्तों, पौधों की पत्तियां हरी होती हैं। पत्तियां पत्तियां हरे रंग की क्यों होती हैं? क्योंकि उसमें क्या पाया जाता है, क्लोरोफिल पाया जाता है और मैग्नीशियम उसमें होता है। हीमोग्लोबिन याद रखेगा कहाँ पाया जाता है दोस्तों, तो हीमोग्लोबिन रक्त में पाया जाता है और उसमें क्या होता है दोस्तों, आयरन भी होता है, प्लस और क्या होता है दोस्तों, फोलिक एसिड पाया जाता है, फोलिक एसिड, ठीक है, फोलिक एसिड भी होता है दोस्तों, जो कि ब्लड को और बढ़ाने में मदद करते हैं। इन सब तथ्यों को आप याद रखेंगे। फिलहाल जो पूछा था जवाब, ये ऑप्शन डी जो है दोस्तों, ये आपका सही जवाब हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, जीव विज्ञान से संबंधित सवाल है और सवाल प्री परीक्षा 2014 में पूछा गया सवाल है कि भोजन का प्रमुख अंग कौन सा है, ठीक है। तो भोजन के प्रमुख अंग में क्या आता है दोस्तों, सबसे जरूरी जो चीज है वो है प्रोटीन। दूसरे नंबर पे जो सबसे जरूरी चीज है वो है दोस्तों कार्बोहाइड्रेट, ठीक है, कार्बोहाइड्रेट जहां से आपको ऊर्जा मिलनी है, ठीक है, कार्बोहाइड्रेट, ठीक है। तीसरी जो सबसे जरूरी चीज है वो है दोस्तों वसा। चौथी जो जरूरी चीज है वो है विटामिन। पांचवी जो जरूरी चीज है वो है लवण यानी मिनरल्स, ठीक है। ये सारे दोस्तों तथ्य आप याद रखेंगे जो हमारे शरीर के लिए आवश्यक है। तो स्टार्च की कोई बात ही नहीं है, ग्लूकोज की कोई बात नहीं, कार्बोहाइड्रेट यहाँ कर सकते हैं, सेलुलोज से भी कोई लेना देना नहीं है। अब देखिए सवाल क्या लिख रहा है, भोजन के प्रमुख अंग ना, तो प्रमुख अंग में अभी मैंने आपको बता ही दिया क्या क्या लिखेंगे दोस्तों। सबसे प्रमुख अंग प्रोटीन, ठीक है। प्रोटीन का काम क्या करता है दोस्तों, तो प्रोटीन कोशिका की मरम्मत करता है। क्या करता है दोस्तों, कोशिका अगर आपकी कमजोर हो जाती है उसको मरम्मत करने का काम प्रोटीन करता है। उसी तरह से दोस्तों याद रखेंगे कार्बोहाइड्रेट क्या करता है, मोटी मोटा बता दे कम से कम, कार्बोहाइड्रेट क्या करता है दोस्तों, कार्बोहाइड्रेट को हम त्वरित ऊर्जा के लिए जानते हैं। त्वरित ऊर्जा अगर आपको चाहिए तो आपको क्या लेना पड़ेगा, कार्बोहाइड्रेट। ये जो वसा होता है, फैट होता है, क्या करता है दोस्तों, ठीक है, तो पर्याप्त आपूर्ति ना होने पर, आपूर्ति आपूर्ति न होने पर, न होने पर, न होने पर फैट का यूज होता है, फैट का, फैट का यूज हमारा शरीर कर लेता है। जैसे आप मान लीजिए खूब आपके पास चर्बी हो गई, ठीक है, अगर एक दो टाइम नहीं भी खाएंगे तो शरीर को तो आपूर्ति चाहिए, तो शरीर उसी चर्बी को गला करके अपनी आपूर्ति करेगा। यानी वसा एक तरह से क्या है दोस्तों, वसा एक तरह से बैंक का काम करता है, स्टोरेज का काम करता है। जैसे बैंक से आप पैसा निकालते हैं ना, वैसे वसा से ये बाकी चीजों की पूर्ति होती रहती है, ठीक है। तो इसी तरह से याद रखेंगे। बाकी और भी चीजें हैं, अब प्रमुख अंगों में, जैसे जल को भी प्रमुख अंग कहा जाता है, जैसे खनिज को भी प्रमुख अंग कहा जाता है, जैसे विटामिन को भी दोस्तों प्रमुख अंग कहा जाता है। तो ये सब भी हैं, इन सब की भी आवश्यकता होती है। लवण को प्रमुख अंग कहा जाता है। तो ऐसे बहुत सारे तथ्य जुड़ जाएंगे। आगे लिख रहा कार्बन हो गया, हाइड्रोजन हो गया, ऑक्सीजन हो गया, ये यौगिक होते हैं। किसके यौगिक होते हैं दोस्तों? अगर ये सभी मिल जाएं तो क्या बनाएंगे दोस्तों? कार्बोहाइड्रेट बनाएंगे। क्या बनाएंगे? कार्बोहाइड्रेट। क्या बनाएंगे दोस्तों? ये सभी किसके यौगिक होते हैं? कार्बोहाइड्रेट के यौगिक होते हैं। करा माल्टेज माल्टोज को बदलता है, किसमें बदलता है दोस्तों? यह माल्टोज को ग्लूकोज में चेंज करता है। और ग्लूकोज क्या करता है दोस्तों? यही तो त्वरित ऊर्जा देता है, ठीक है, त्वरित ऊर्जा देता है, सबसे फास्ट। जैसे आप कहते हैं ना ग्लूकॉन डी, आपकी शरीर एकदम थक गई तो आप ग्लूकॉन डी यूज कीजिए ना, उसको भी याद रखेगा। इसी तरह से सेलुलोज से एक सवाल आता है, जो कपास के रेशे होते हैं दोस्तों, कपास के जो रेशे होते हैं उनमें 90% क्या पाया जाता है दोस्तों? सेलुलोज पाया जाता है। क्या पाया जाता है? 90% सेलुलोज पाया जाता है। यह सवाल परीक्षा में आता है, कई बार पूछा, ठीक है। और स्टार्च की बात करें तब स्टार्च के बारे में कुछ खास बात बताइए। स्टार्च में क्या देखने को मिलते हैं दोस्तों? स्टार्च एक तरह के पॉलीसैकेराइड कार्बोहाइड्रेट होते हैं। क्या होते हैं? ये एक तरह का पॉलीसैकेराइड सैकेराइड कार्बोहाइड्रेट होता है। क्या होता है? पॉलीसैकेराइड कार्बोहाइड्रेट, ठीक है, इसको याद रखेंगे दोस्तों। बस इस तरह से आप पढ़ते चलेंगे तो मजा आ जाएगा। वैसे देखने को जो सेलुलोज है वो भी एक तरह का पॉलीसैकेराइड कार्बोहाइड्रेट है, उसे आप ध्यान रखेंगे। STUDY91 के प्लेटफॉर्म से हमने एक नया पोर्टल लॉन्च किया जहां से हमने टेस्ट सीरीज लॉन्च किया। आप ना किसी भी परीक्षा के लिए टेस्ट सीरीज हमसे ले सकते हैं। STUDY91 प्रो का एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए, वेबसाइट पर आ जाइए, वहां एक सर्च बॉक्स मिलेगा, आप अपने एग्जाम का नाम डालिए और उस एग्जाम को ऐड कर लीजिए। कुछ टेस्ट वहां निःशुल्क दिए गए हैं, तो पहले फ्री वाला जाके देख लीजिए, बाद में आप पेड भी ज्वाइन कर लीजिएगा। बहुत कम प्राइस में दोस्तों मिल रहा है। और ये टेस्ट सीरीज आपके लिए क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पर आपको मॉक टेस्ट मिल जाता है, तो मॉक टेस्ट से आप अपने आप को और बेहतर पहचान सकते हैं। सेक्शनल टेस्ट भी मिल जाता है दोस्तों। सेक्शनल टेस्ट का मतलब क्या होता है कि आप विषय वाइज टेस्ट दे सकते हैं। प्रीवियस ईयर पेपर का भी सोल्यूशन मिल जाता है और करंट अफेयर का भी टेस्ट मिल जाता है, ठीक है। तो मुझे लगता है आपके लिए बेहतर, आप मौका दीजिए, जुड़िए बस, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अगला सवाल इकोनॉमिक्स का दे रहा दोस्तों, प्री परीक्षा 2016 में पूछा गया सवाल है। कह रहा है किसान क्रेडिट कार्ड योजना एक आई थी, उसके संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। लिख रहा है किसान क्रेडिट कार्ड योजना, ठीक है, किसान क्रेडिट कार्ड को दोस्तों हम शॉर्टकट में केसीसी भी कहते हैं। क्या कहते हैं? केसीसी। कह रहा है यह 2001 में आया था, तो बिल्कुल गलत है दोस्तों, 2001 में नहीं। यह योजना कब आया था दोस्तों? उन्नीस सौ अट्ठानवे ईस्वी में आया था, तो यह पहला गलत हो गया। कह रहा यह योजना किसानों को उनकी खेती की आवश्यकताओं के लिए पर्याप्त और समयानुकूल साख समर्थन प्रदान करता है। साख प्रदान करता है यानी क्रेडिट में क्या देता है दोस्तों, क्रेडिट में क्रेडिट में क्या देता है दोस्तों, उन्हें रुपए अवेलेबल कराता है। तो क्या ये सही है? बिल्कुल दो वाला सही है, लेकिन पहला वाला दोस्तों गलत हो गया। तो यहां पर क्या करेंगे, केवल दो जो है दोस्तों आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, लिख रहा है किसान क्रेडिट योजना का प्रारंभ दोस्तों किस वर्ष किया गया? तो इसका प्रारंभ दोस्तों उन्नीस सौ अट्ठानवे ईस्वी में किया गया। कई जगह दोस्तों अट्ठानवे निन्यानवे दिया रहता है तो उसको भी आप कर सकते हैं। ठीक है, कह रहा किसान क्रेडिट कार्ड योजना किसके मार्गदर्शन में बनाया गया था दोस्तों, ये बताइए। केसीसी योजना दोस्तों ये किसके मार्गदर्शन में बना था? तो मार्गदर्शन अगर पूछे कभी तो बताएगा दोस्तों नाबार्ड के मार्गदर्शन में इसे तैयार किया गया था। नाबार्ड, नाबार्ड का नाम सुना होगा ना, ठीक है, national agriculture bank for rural and rural rural development, ठीक है, ये इसका दोस्तों नाम है। और इसकी स्थापना कब हुई थी नाबार्ड की? तो नाबार्ड की स्थापना तो 12 जुलाई 1982 को ही हो चुकी थी, ये आप याद रखेंगे, 12 जुलाई 1982, ठीक है। और छठी पंचवर्षीय योजना में, किसमें दोस्तों, छठी पंचवर्षीय पंचवर्षीय योजना के तहत दोस्तों इसकी स्थापना की गई थी। किसकी स्थापना? मैं नाबार्ड की बात कर रहा हूं, ठीक है। अच्छा, नाबार्ड की स्थापना दोस्तों किस समिति की सिफारिश पर हुआ था दोस्तों? अगर आपसे पूछे नाबार्ड की स्थापना किसकी सिफारिश पर हुआ था तो क्या बताएंगे? याद रखेगा शिवरामन समिति। कौन सी? शिवरामन, शिवरामन समिति की सिफारिश पर यह नाबार्ड बना था। मान लीजिए कल को ये आपसे पूछ दे कि केसीसी योजना किसकी सिफारिश पर तैयार किया गया, एक मैं सवाल दे रहा हूं। देखिए जब STUDY91 पर आप आते हैं ना तो आपके मन में बड़े सवाल होते हैं कि भाई हम यहां जाएंगे तो हमें कुछ नया सीखना है, हम हर घिसी पिटी बात को पढ़ते चलेंगे तो नहीं मजा आएगा, कुछ नया सीखना। नए में मैं ही सवाल देना चाह रहा हूं कि किस समिति की सिफारिश पर केसीसी योजना को तैयार किया गया, तो याद रखेगा उस समिति का नाम था दोस्तों आरवी गुप्ता समिति। कौन सी दोस्तों? आर वी गुप्ता, गुप्ता समिति, आर वी गुप्ता समिति की सिफारिश पर दोस्तों याद रखेंगे, ठीक है, केसीसी योजना को तैयार किया गया था जो कि अगस्त उन्नीस सौ अट्ठानवे में आ, आया है, ठीक है, तो इसको भी याद रखेंगे सवाल। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल दोस्तों पर्यावरण से संबंधित सवाल है, पढ़िए क्या लिखा है। करा प्री परीक्षा 2016 में यह सवाल पूछा गया कि निम्नलिखित में से कौन सी गैस ओजोन परत के ह्रास के लिए उत्तरदायी है, ठीक है। ओजोन परत का ह्रास हो रहा दोस्तों आप सभी जान रहे हैं। ओजोन परत अगर न हो तो क्या होगा दोस्तों, याद रखेंगे सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणें, सूर्य से आने वाली आने वाली पराबैंगनी किरणें, पराबैंगनी किरणें जिसे क्या कहा जाता है दोस्तों, अल्ट्रा वायलेट रेज, ठीक है, यूवी, यूवी रे कहा जाता है दोस्तों। यूवी रे क्या करेंगे दोस्तों, इस यूवी रे से क्या हो सकता है दोस्तों, लोगों को त्वचा कैंसर तक हो सकता है, ठीक है। तो इसी से दोस्तों सुरक्षा कौन प्रदान करती है, यही ओजोन परत सुरक्षा प्रदान करती है। ओजोन परत संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है, परीक्षा में आता है ओजोन परत परत संरक्षण दिवस, ठीक है, ओजोन परत संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? तो हर साल 16 सितंबर को ओजोन परत संरक्षण दिवस मनाया जाता है। अच्छा, यहाँ पर कौन सा ह्रास के लिए जिम्मेदार है? नाइट्रस ऑक्साइड नहीं, यहाँ क्लोरोफ्लोरोकार्बन याद रखेगा, इसे हम सीएफसी कहते हैं। ये सबसे ज्यादा दोस्तों किसका ह्रास करती है? इसी ओजोन परत का। और सीएफसी गैस निकलती कहां से दोस्तों? तो याद रखेगा हमारे घर पे जो रेफ्रिजरेटर है ना, रेफ्रिजरेटर, ठीक है, यानी जो फ्रीज है, ठीक है, फ्रीज, उससे दोस्तों ये निकलता है। हमारे घर पे दोस्तों जो एसी लगी होती है उससे दोस्तों सीएफसी गैस निकलता है और वही जाके ओजोन परत का ह्रास करता है। ये कार्बन डाइऑक्साइड और कार्बन मोनोऑक्साइड करने की जरूरत नहीं है। ऑप्शन नंबर दो यहां पर क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। कह रहा ओजोन परत दोस्तों पाई जाती, कहां पर पाई जाती है दोस्तों ओजोन परत? तो ओजोन परत पाई जाती है दोस्तों समताप मंडल के पास, ठीक है, कहां पर पाई जाती है? समताप मंडल के पास ये ओजोन परत पाई जाती है, इसको याद रखेगा। ओजोन परत की मापने की इकाई क्या है दोस्तों? तो इसको मापने की इकाई है दोस्तों डॉब्सन। क्या है दोस्तों? डॉब्सन इसकी इकाई है, याद रखेंगे। लॉफिंग गैस के नाम से किसे जानते हैं? इसे हास्य गैस कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? हास्य। इसके प्रभाव में आने पर व्यक्ति हंसना शुरू कर देता है, तो इसका नाम है दोस्तों नाइट्रस ऑक्साइड। क्या है दोस्तों? नाइट्रस ऑक्साइड नाम है, ठीक है। इसके प्रभाव में आते ही व्यक्ति हंसने लगता है, ठीक है। इसको नाइट्रस ऑक्साइड को N2O भी कहते हैं, ठीक है। बाकी सर्वाधिक वायु प्रदूषक गैस दोस्तों कौन सा है? तो इसमें हम कार्बन मोनोऑक्साइड का नाम लेते हैं, ठीक है, कार्बन कार्बन मोनोऑक्साइड का नाम लेते हैं। और मोनोऑक्साइड में दोस्तों हम लोग लिखते हैं खाली CO, ठीक है। और इसी को दोस्तों दम घोटू गैस भी कहते हैं। क्या कहते हैं? दम घोटू गैस, ठीक है। अगर एक कमरे में कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड नहीं, कार्बन मोनोऑक्साइड भर दिया जाए तो व्यक्ति की मृत्यु हो जाएगी। क्यों? क्योंकि उसका दम घुट जाएगा, वो सांस नहीं ले पाएगा, ठीक है। तो दम घोटू गैस भी इसे कहा जाता है। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल भी दोस्तों पर्यावरण से संबंधित सवाल है और प्री परीक्षा 2016 में आया है। पहले हम लोग दोस्तों कृषि का सवाल करते थे, कृषि के जितने भी सवाल आपसे परीक्षा में पूछे गए RO ARO के एग्जाम में मैंने सभी सवाल बता दिया, एक सिंगल सवाल ऐसा नहीं है जो आपको न पढ़ाया गया, सब पढ़ा दिया गया। इसीलिए दोस्तों पर्यावरण के दो सवाल, पर्यावरण के दो सवाल मैं आप सभी को दे रहा हूं, सुनिएगा। लिख रहा प्रतिशतता के आधार पर वायुमंडल में सर्वाधिक पाई जाने वाली गैस कौन सी है दोस्तों, ये बताना है। सबसे ज्यादा दोस्तों कौन गैस कौन सी पाई जाती है? सबसे ज्यादा दोस्तों नाइट्रोजन गैस पाई जाती है, याद रखेंगे लगभग 78% के आसपास दोस्तों क्या है आ, ये है, ठीक है। और ऑक्सीजन की बात करेंगे तो लगभग 21%, मैं लगभग वाले आंकड़ा लिख रहा हूं, ठीक है, लगभग 21%, ठीक है। और कार्बन डाइऑक्साइड की बात करेंगे तो शून्य दशमलव शून्य तीन प्रतिशत के आसपास है, ठीक है। बाकी दोस्तों और गैस इससे भी कम होती है। तो नाइट्रोजन अगर कभी पूछे, अच्छा एग्जैक्ट भी पूछ दे तो क्या बताएंगे दोस्तों, शून्य दशमलव शून्य आठ परसेंट, यही आंकड़ा है ना, शून्य दशमलव शून्य आठ परसेंट। उसी तरह से ऑक्सीजन में याद रखेगा बीस दशमलव नौ पांच परसेंट, तभी हम लोग क्या कहते हैं इसको इक्कीस परसेंट नाम लेते हैं क्योंकि नौ पांच पे है। इसी तरह से आर्गन जो दोस्तों शून्य दशमलव शून्य नौ प्रतिशत है, कार्बन डाइऑक्साइड दशमलव शून्य दशमलव शून्य तीन प्रतिशत है। और अल्प मात्रा में पाई जाने वाली गैसें में कोई किसका किसका नाम आता है, तो इसमें कई लोगों का नाम आता है, जैसे हाइड्रोजन, हाइड्रोजन अल्प मात्रा में पाई जाती है। ओजोन, ओजोन हाइड्रोजन को H2 कहते हैं, ओजोन को O3 कहते हैं, ठीक है, ये भी अल्प मात्रा में पाई जाती है। इसी तरह से जेनान गैस का नाम सुना होगा, रेडॉन का नाम सुना होगा। रेडॉन की बात तब आती है जब दोस्तों भूकंपीय तरंगे, भूकंपीय तरंगे उठती हैं या सुनामी आने वाली होती हैं, तब दोस्तों किस गैस की मात्रा बढ़ जाती है वायुमंडल में? रेडॉन गैस की मात्रा दोस्तों बढ़ जाती है। ये सब भी आप तथ्य याद रखेंगे। बड़ा बढ़िया सवाल है कि कभी सुनामी आ रहा हो, भूकंप आ रहा हो तो किस गैस की मात्रा बढ़ जाती है, तो क्या बताएंगे दोस्तों? यहां पर रेडॉन गैस की मात्रा बढ़ जाती है, ठीक है। मेंस 2016 में एक सवाल पूछा गया यूपी स्पेशल का कि ठुमरी के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। जो सही है दोस्तों वो बताना है किसके संदर्भ में, ठुमरी के संदर्भ में। करा ठुमरी की उत्पत्ति उत्तर प्रदेश में हुई है, बिल्कुल सही दोस्तों, ठुमरी की उत्पत्ति उत्तर प्रदेश में हुई है। ठुमरी क्या है दोस्तों? सुगम और आकर्षक है। तो यहाँ पे दिए गए दोस्तों दोनों तथ्य जो हैं वो बिल्कुल सही है। अब मैं आपको कुछ अन्य बातें बताता हूं जो आपसे परीक्षा में पूछा जा सकता है। जैसे उत्तर प्रदेश में ठुमरी की उत्पत्ति अगर हुई तो कहां से हुई है, किस घराने से हुई है दोस्तों? तो उत्तर प्रदेश में कई घराने हैं, उनमें से दोस्तों लखनऊ घराना का नाम सुना होगा, लखनऊ घराना का नाम सुना होगा। लखनऊ घराने से दोस्तों इस ठुमरी की उत्पत्ति हुई। हालांकि बनारस घराने में भी और ग्वालियर घराने, ग्वालियर नहीं पटियाला घराने में ये अपनी प्रसिद्धि बनाई है, लेकिन उत्पत्ति अगर पूछे तो लखनऊ घराना बताएगा। करा किस घराने में ठुमरी को अधिक प्रसिद्धि मिली, तो जहां से उत्पत्ति हुआ एक तो वहां से प्रसिद्धि मिली, तो लखनऊ घराना याद रखेगा, लखनऊ घराना। उसके बाद दूसरी प्रसिद्धि से मिली है बनारस घराने से, बनारस, बनारस घराना। और जो तीसरी प्रसिद्धि मिली दोस्तों वो मिली है पटियाला घराना। कहां से दोस्तों? पटियाला घराना से भी इसे प्रसिद्धि मिली है। लिख रहा है ठुमरी गायन शैली सर्वाधिक लोकप्रिय हुई है, सबसे ज्यादा लोकप्रिय कहां हुई है दोस्तों? तो याद रखेगा नवाब थे दोस्तों वाजिद अली शाह का समय चल रहा था, अंतिम नवाब थे नवाब वाजिद अली शाह, वाजिद अली अली शाह के बारे में आपने सुना होगा। उनके समय में दोस्तों ठुमरी गायन शैली क्या हो गया, सर्वाधिक लोकप्रिय हो गया। दोस्तों एक अच्छा सवाल देता हूं, सुनेगा ध्यान से। आपने पता नहीं सुना है कि नहीं सुना है, आपने ठुमरी के बारे में अगर कुछ जानते हैं तो आपने शोभा गुर्टू का नाम सुना होगा। किसका नाम? शोभा गुर्टू, ठीक है, शोभा गुर्टू का नाम सुना होगा। अगर आपने ये नाम नहीं सुना तो कहीं ना कहीं आप फेल हैं, ठीक है। तो गुर्टू दोस्तों इन्हें क्या कहा जाता है? इन्हें ठुमरी की रानी कहा जाता है। क्या कहा जाता है दोस्तों? इन्हें इन्हें ठुमरी की रानी कहा जाता है दोस्तों। ये बड़ा अच्छा सवाल है, परीक्षा में आपसे पूछा जा सकता है। बाकी रसूलन देवी, सिद्धेश्वरी देवी, रसूलन देवी, रसूलन देवी का संबंध इसी से है। आपने सिद्धेश्वरी देवी का नाम सुना होगा, सिद्धेश्वरी देवी, सिद्धेश्वरी देवी, ठीक है। इन लोगों का संबंध किससे दोस्तों? मैं ठुमरी गायन से। शोभा गुर्टू को तो ठुमरी का रानी भी कहा जाता है। बाकी बेगम अख्तर, बेगम अख्तर और गौहर जान, गौहर जान, गौहर जान का भी संबंध इससे है और बेगम अख्तर का भी संबंध इससे, बेगम अख्तर का संबंध भी किससे दोस्तों याद रखेंगे, ठुमरी गायन शैली से है। ये तथ्य भी आप याद रखेंगे, ये परीक्षा में आ सकता है। तो कम से कम इतनी बातें आपको जानना ही जानना है। ये यूपी स्पेशल की वो बातें हैं जो आपको नहीं कोई पढ़ाएगा, आप चाहे कितना भी पैसा देके कोचिंग ज्वाइन कर लो, ये कोचिंग वोचिंग में नहीं पढ़ाया जाएगा, ठीक है। वहां बैच बनना है, वहां आपको क्या आता है, कितना मेहनत करना है, ये सब कोई बातें नहीं है, ठीक है, खाली बैच बने। आगे बढ़िए, मेंस 2016 में एक सवाल आया, ये सवाल भी यूपी स्पेशल का है। पहले हम लोग साइंस टेक के सवाल करते थे, देखिए कृषि के सवाल, साइंस टेक के सवाल पूरी तरह से समाप्त हो गए। तो जब समाप्त हो गए तो मैंने यूपी स्पेशल और इन्वायरमेंट दोनों के सवालों को डबल कर दिया कि जल्दी से वो भी समाप्त हो जाए, ठीक है। तो यहां देखिए मेंस 2016 में ये सवाल आया कि नवाब शुजाउद्दौला, नवाब शुजाउद्दौला कहाँ के नवाब थे दोस्तों? अवध के नवाब थे। और शुजाउद्दौला आपको याद होगा दोस्तों, शुजाउद्दौला ने बक्सर के युद्ध में, बक्सर के युद्ध में साथ दिया था। बक्सर का जो युद्ध हुआ था दोस्तों उसमें मीर कासिम का साथ दिया था और यह युद्ध दोस्तों सत्रह सौ चौसठ में हुआ था, ठीक है। लिख रहा शुजाउद्दौला की बेगम का प्रसिद्ध मकबरा जिसका नाम है बहु बेगम का मकबरा, ये किस स्थान पर स्थित है दोस्तों? लिख रहा आजमगढ़ में नहीं, आजमगढ़ और प्रयागराज तो बिल्कुल नहीं सही है। अब कहानी आती कि सर अवध के नवाब थे लेकिन वो रहते थे फैजाबाद में, तो मकबरा फैजाबाद में है या लखनऊ में? तो लखनऊ में नहीं दोस्तों, इनका मकबरा बना है फैजाबाद में, ठीक है। याद रखेंगे बहु बेगम का मकबरा, बहु बेगम का मकबरा, बहु बेगम का, बहु बेगम का मकबरा कहां पर स्थित है दोस्तों? ये फैजाबाद में स्थित है, याद रखेंगे, ठीक है। तो बड़ा अच्छा सवाल है। अब तो दोस्तों फैजाबाद का भी नाम बदल गया, ठीक है, अयोध्या धाम हो गया, ठीक है, तो ये आप याद रखेंगे। अगला लिख रहा दोस्तों आसफुद्दौला, ये भी दोस्तों अवध का नवाब था। आसफुद्दौला का मकबरा कहां बना? तो आसफुद्दौला का मकबरा ये लखनऊ में बना हुआ है, ठीक है, ये याद रखेंगे। लॉर्ड कॉर्नवालिस, ठीक है, याद रखेंगे, एकमात्र गवर्नर जनरल था, गवर्नर जनरल, गवर्नर जनरल था जिसका मकबरा दोस्तों भारत में है, ठीक है, जिसका मकबरा भारत में है, भारत में है और कहां पर दोस्तों? गाजीपुर में बना है। कहां बना है दोस्तों? गाजीपुर में, ठीक है, इसे याद रखेगा। खुसरो का मकबरा कहां है दोस्तों? तो खुसरो के नाम से खुसरो बाग है, ये मकबरा दोस्तों प्रयागराज में बना हुआ है। कहां पर बना हुआ? प्रयागराज में, ठीक है। इसी तरह से परीक्षा में बाबर का मकबरा देता है। बाबर का मकबरा दोस्तों पहले तो आगरा था, बाद में इसे काबुल में दफनाया गया। पहले आगरा था, बाद में कहां दफनाया गया? काबुल में। कब? क्योंकि जब बाबरनामा पढ़ा गया ना, ठीक है, तो आत्मकथा थी बाबरनामा उसकी, तो उसमें पता चला कि इसकी इच्छा थी कि इसे काबुल दफनाया जाए। उसी तरह से जब आप हुमायूं की बात करेंगे, हुमायूं उसका पुत्र था, हुमायूं का मकबरा दोस्तों दिल्ली में बना हुआ है। उसी तरह से जब आप आगे आएंगे तो हुमायूं का पुत्र था अकबर, ठीक है, अकबर का मकबरा कहाँ बना हुआ दोस्तों? अकबर का मकबरा सिकंदरा में बना हुआ है, ठीक है, सिकंदरा में। अकबर का पुत्र था जहांगीर, जहांगीर, जहांगीर का मकबरा भारत के बाहर लाहौर में स्थित है। कहाँ है? लाहौर में। जहांगीर का पुत्र था शाहजहां, शाहजहां, शाहजहां का मकबरा दोस्तों कहाँ है? आगरा, ताजमहल, ठीक है। शाहजहां का पुत्र था दोस्तों औरंगजेब, ठीक है, औरंगजेब। औरंगजेब का मकबरा कहाँ है? औरंगाबाद, औरंगाबाद महाराष्ट्र। वहीं पर इसने अपने पत्नी का भी मकबरा बनवाया था, ठीक है। इसी तरह से एक सवाल आता है शेरशाह सूरी का मकबरा, ठीक है, किसका दोस्तों? शेरशाह, शेरशाह सूरी का मकबरा। तो इसका मकबरा कहाँ है दोस्तों? सासाराम बिहार। कहाँ पर दोस्तों? सासाराम बिहार। कालिंजर अभियान के दौरान 1545 ईस्वी में शेरशाह सूरी की मृत्यु हुई थी, ये तथ्य भी आप याद रखेंगे, ठीक है। तो ये वाले सवाल हो गए। अगला सवाल दोस्तों विविध वाले चैप्टर से जो कहीं नहीं आता उसको हम लोग मिसलेनियस में डाल के पढ़ते हैं, तो ये सवाल भी मेंस परीक्षा 2016 में पूछा गया। मुझे लगता है Pre & Mains में सबसे ज्यादा सवाल मेंस का है, मजा आ गया ना। चलो, अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस दोस्तों कब मनाया जाता है आपको बताना है। लिख रहा है 20 मार्च को, 25 जनवरी को, 21 फरवरी को या फिर 21 दिसंबर को। कब मनाया जाता है दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस? ठीक है, तो याद रखेगा अंतर्राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा, मातृभाषा दिवस ये कब मनाया जाता है? तो सही बता रहा हूं, गलत पहले बताओ, 21 फरवरी को। आओ हम लोग एक एक देखते हैं। अगर आपसे कभी गौरैया दिवस पूछे तो याद रखेगा हर साल 20 मार्च को दोस्तों क्या मनाया जाता है? गौरैया दिवस मनाया जाता है। जो यहां लिखा था 20 मार्च का ऑप्शन था ये वाला। 25 जनवरी को दोस्तों याद रखेगा मतदाता दिवस मनाया जाता है। क्या मनाया जाता है दोस्तों? मत, मतदाता, मतदाता दिवस मनाया जाता है 25 तारीख को। और इसके एक दिन पहले 24 जनवरी को याद रखेगा, 24 जनवरी को उत्तर प्रदेश स्थापना दिवस है। क्या दोस्तों? उत्तर प्रदेश स्थापना दिवस है। तो ये सवाल भी आपके लिए बढ़िया सवाल है, ठीक है। राष्ट्रीय गणित दिवस दोस्तों रामानु-, रामानुजन की जयंती है, रामानुजन, रामानुजन जयंती के दिन दोस्तों मनाया जाता है। कब दोस्तों? तो दिसंबर मनाया जाता है, 22 दिसंबर को। कब मनाया जाता है दोस्तों? 22 दिसंबर को यह मनाया जाता है, ठीक है, श्रीनिवास रामानुजन की, ठीक है। स्टार्टअप दिवस दोस्तों अभी एकदम न्यू घोषणा हुई है, पिछले साल मोदी जी ने स्टार्टअप दिवस मनाए जाने की घोषणा किया है हर साल 16 जनवरी को। कब दोस्तों? 16 जनवरी को स्टार्टअप दिवस मनाया जाएगा। पराक्रम दिवस दोस्तों 23 जनवरी को मनाया जाएगा। पराक्रम दिवस याद रखेंगे सुभाष चंद्र बोस की जयंती है। क्या है दोस्तों? सुभाष चंद्र, सुभाष चंद्र बोस, बोस जयंती है, ठीक है। इसी तरह जनवरी में एक और दिवस याद रखेगा 12 जनवरी। 12 जनवरी को दोस्तों युवा दिवस मनाया जाता है। क्या मनाया जाता है? युवा दिवस मनाया जाता है। इस दिन विवेकानंद की जयंती है। क्या दोस्तों? विवेकानंद जयंती होती है, यह भी आप याद रखेंगे। कर राष्ट्रीय लिख लीजिए, राष्ट्रीय भाला फेंक दिवस, ये दोस्तों नीरज जी ने क्या किया था, जो भाला फेंककर ओलंपिक में गोल्ड मेडल जीता था, ठीक है, सात तारीख को गोल्ड मेडल जीता था, इसलिए सात अगस्त को भाला फेंक दिवस घोषित कर दिया गया, ठीक है। सात को क्या घोषित कर दिया गया, भाला फेंक दिवस घोषित कर दिया गया, ये आप याद रखेंगे। तो मुझे लगता है कि पर्याप्त बातें आपको पता चल गई होंगी, ठीक है। सेशन दोस्तों ये समाप्त होता है, उम्मीद करता हूं अच्छा लगा होगा। STUDY 91 के प्लेटफॉर्म से हमारी टीम ने कई सारी किताबें तैयार की हैं, केवल इतनी किताब नहीं है तो सैंपल के तौर पर है। आप हमारे वेबसाइट या एप्लीकेशन पर विजिट करके हमारी किताबें देख सकते हैं। सुपर सेलिंग बुक में हिंदी की बुक है, बाकी आपके समीक्षा अधिकारी, टीचिंग एग्जाम के लिए, पुलिस एग्जाम के लिए, पीटी परीक्षा के लिए, तमाम परीक्षाओं के लिए हमने धीरे धीरे काम किया है, उसके लिए भी किताबें अवेलेबल हमारे पास, ठीक है। तो मौका दीजिए, जुड़िए। टेस्ट सीरीज है, पेड कोर्स है, किताबें हैं, ई बुक हैं, तमाम चीजें हैं जिसके माध्यम से अपनी तैयारी को बेहतर बना सकते हैं। हमारा हेल्पलाइन नंबर दोस्तों six three five triple zero nine one nine one. किसी तरह की समस्या है, दुविधा है, कोई जानकारी चाहिए तो आप मुझसे व्हाट्सएप पे कनेक्ट हो सकते हैं इस नंबर पर, यहां से आपको जानकारी दे दी जाएगी। तो मिलते हैं दोस्तों अगले लेक्चर में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका, ठीक है। हो सके तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। बाकी जिन बच्चों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया उनसे निवेदन है कि आप चैनल जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि तभी आपके पास नोटिफिकेशन आएगा और आप जान पाएंगे कब कौन सी क्लास दी जा रही है, ठीक है। तो मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद आप सभी का। जय हिंद, जय Bharat, thank you, thank you so much.